Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर सेवन आप लोग के लिए, जिसका नाम है Energy Flow in Ecosystem. आज हमारा इस चैप्टर का पहला लेक्चर दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट हम लोग को चीज पढ़ना है, क्योंकि देखो चैप्टर की अगर हम बात करें Energy Flow in Ecosystem, तो इकोसिस्टम में किस प्रकार एनर्जी का फ्लो होता है, एनर्जी का ट्रांसफर कैसे होता है, ये सभी चीज हम लोग को ये चैप्टर में सीखना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहली बात चर्चा हम लोग करेंगे what do you mean by ecosystem. Ecosystem का बेसिक मीनिंग क्या होता है? तो देखो इकोसिस्टम क्या होता है, एक ऐसा चीज होता है कि जिसमें सब ऑर्गेनिजम्स, जितने भी टाइप के हमारे ऑर्गेनिज्म हमारे पृथ्वी के ऊपर रहते हैं। अगर हम बात करें हमारे ऑर्गेनिजम्स की, तो सबसे पहले लिविंग ऑर्गेनिज्म में बहुत सारे कैटेगरीज आ जाते हैं। जैसे कि आपको पता है लिविंग ऑर्गेनिजम्स में हमारे बहुत सारे कैटेगरीज होते हैं, जैसे कि ह्यूमन बींग्स होते हैं, ठीक है, ह्यूमन बींग्स हो गए, उसके बाद एनिमल्स में होते हैं, एनिमल्स जितने टाइप के एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए, ठीक है, चाहे हम बात करें माइक्रोब्स की, यानी कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये सभी चीज के, इवन फंगस जो होते हैं, ठीक है ना, फंगस जो होते हैं ये आ गए, इसमें एल्गी आ गए, ये सभी चीज दोस्तों अगर हम लोग कंसीडर करेंगे तो ये सभी एनिमल्स, प्लांट्स, एक तरीके से आप बोलो एल्गी, फंगस, ह्यूमन बीइंग, सब मिला के क्या बनाते हैं, एक तरीके से हमारा इकोसिस्टम बनाते हैं। और ये पूरा इन्वायरमेंट जो है हमारा, पूरा का पूरा इन्वायरमेंट जो है इसी में मिलजुल के आपस में रहते हैं और एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। जैसे कि ह्यूमन बींग्स है वो प्लांट्स को सपोर्ट करते हैं, प्लांट्स हमें सपोर्ट करते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिकम्पोज का काम करते हैं तो वो हमें सपोर्ट करते हैं। तो इसी प्रकार हम जितने भी टाइप के एनिमल्स होते हैं, जितने भी टाइप के प्लांट्स होते हैं, जितने भी टाइप के लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, हर एक लोग एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं किसी ना किसी चीज से। तो वही हम लोग चर्चा करने वाले हैं इस पर्टिकुलर लेक्चर के माध्यम से कि किस प्रकार ये जो एनिमल्स होते हैं या फिर जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो डिपेंडेंट रहते हैं और किस प्रकार एनर्जी जो है वो फ्लो होता है, ट्रांसफर होता है, वो हम लोग को पढ़ना है। सबसे पहले हम लोग टॉपिक की बात करेंगे एनर्जी फ्लो किस प्रकार होता है कोई भी लिविंग सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है there are various types of animals. सबसे पहले मैं चर्चा करूंगा आप लोग को एनिमल्स के बारे में, ठीक है। बहुत सारे वेरियस टाइप्स से एनिमल होते हैं। तो इसमें सबसे पहला जो कैटेगरी आ जाता है दोस्तों वो होता है प्रोड्यूसर्स का। सबसे पहला जो कैटेगरी आ जाता है वो क्या होता है दोस्तों, प्रोड्यूसर्स होता है। हम लोग का टॉपिक का नाम मैं पहले हेडिंग डाल देता हूं, that is our topic name is energy flow. किस प्रकार हमारा एनर्जी फ्लो हो रहा है, ठीक है ना, इकोसिस्टम के अंदर एनर्जी फ्लो किस प्रकार हो रहा है वो हम लोग को पढ़ना है। तो we know that दोस्तों, अगर हम मैं आपको बात बताऊं यहाँ पे, सबसे पहले क्या होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं। प्रोड्यूसर्स का मतलब क्या होता है, ऐसे टाइप के चीज जो चीज प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कि हमको पता है कि सिर्फ दुनिया में एक ही टाइप के लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कुछ चीज प्रोड्यूस करते हैं, वो होते हैं प्लांट्स। तो जितने भी टाइप के प्लांट्स हो जाएंगे ये क्या हो जाएंगे, हमारे लिए प्रोड्यूसर्स हो जाएंगे। तो प्लांट्स आ गए इसके अंदर, और वेरियस टाइप से प्लांट होते हैं। जैसे कि आपको पता है कि लाइक गेहूं, चावल या फिर जो भी चीज हम लोग खाते हैं वो कहां से मिलता है, प्लांट से मिलता है, एग्रीकल्चर खेती करने के बाद मिलता है। अब ये जो प्लांट्स होते हैं ये क्या करते हैं, किसी चीज का इस्तेमाल करते हैं क्या? नहीं, वो लोग को बस चाहिए नेचुरल चीज, यानी कि सनलाइट चाहिए, हवा चाहिए, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए और आपके जमीन में से पानी आपको चाहिए, रूट्स के फॉर्म से निकाल सकते हैं एंड उससे वो लोग क्या करते हैं, अपना फूड बना लेते हैं, प्लांट्स जो है फूड प्रिपरेशन कर लेता है, ठीक है। अब ये फूड प्रिपरेशन होने के बाद ये जो प्लांट्स होते हैं ये प्रोड्यूस कर रहे हैं, यानी कि कुछ चीज ले नहीं रहे, किसी को खा नहीं रहे हैं यहाँ पे, ये खुद प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये खुद प्रोड्यूस करते हैं, इसका मतलब क्या है, इसको हम लोग बोलेंगे प्रोड्यूसर्स। अब दोस्तों क्या होता है कि ये जो प्लांट्स होते हैं ना, इसको कुछ एनिमल्स खाने वाले होते हैं, तो वो एनिमल्स जो प्लांट्स को खाते हैं वो टाइप के एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, हर्बीवरस एनिमल। तो ये चीज भी याद रखना है, सबसे पहला जो चीज होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हर्बीवरस एनिमल। यहां पे मैं लिख देता हूं आप लोग के लिए हर्बीवोरस एनिमल्स, ठीक है। तो हर्बीवरस एनिमल्स हमारा सबसे पहला कैटेगरी आ जाता है इसमें। और हर्बीवरस एनिमल्स जो होते हैं वो नॉर्मली क्या होता है, जो ऐसे एनिमल्स जो प्लांट्स को खा सकते हैं, यानी कि ऐसे एनिमल्स जो प्लांट्स को खाते हैं, जैसे कि क्या होता है हर्बीवरस में, काउ हो गया, एग्जांपल्स की अगर मैं बात करूं, काउ, बफेलो, ठीक है ना, डॉग्स वगैरह होते हैं, ठीक है ना, डॉग्स, कैट्स, जो भी पालतू जानवर होते हैं, एलिफेंट्स हो गए, डियर हो गए, ये सभी चीज आपने नोटिस किया होगा। तो ऐसे टाइप के जो एनिमल्स होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं दोस्तों, प्लांट को ही अपना खाना बनाते हैं, तो ऐसे टाइप के एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं हर्बीवोरस एनिमल्स एंड वो प्लांट्स को कंज्यूम वाले करने वाली चीज है, इसीलिए उनको एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्राइमरी कंज्यूमर्स। अब प्राइमरी कंज्यूमर्स का मतलब ये हुआ क्योंकि प्लांट्स क्या है, प्रोड्यूसर्स है, तो प्लांट्स हमारा प्रोड्यूसर्स है। अब प्रोड्यूसर्स को जो चीज खाएगा, प्रोड्यूसर्स को जो चीज खाएगा वो क्या रहेगा, हमारे कंज्यूमर रहेंगे। जैसे हम प्रोडक्ट प्रोडक्ट को खरीदते हैं तो हम क्या बन जाते हैं, कस्टमर बन जाते हैं, यानी कंज्यूमर बन जाते हैं। वैसे जो चीज प्रोड्यूस कर रहा है उसको अगर कोई खा रहा है तो वो टाइप के एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, एक तरीके से बोलते हैं हम लोग कंज्यूमर। तो सबसे पहला जो टाइप के कंज्यूमर्स होते हैं इसको हम लोग बोलते हैं प्राइमरी कंज्यूमर, ठीक है। क्या बोलेंगे उसको हम लोग, प्राइमरी कंज्यूमर। तो हर्बीवरस जो एनिमल्स होते हैं इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर्स। ये चीज आपको याद रखना है, क्या बोलते हैं इसको, प्राइमरी कंज्यूमर्स। अब बात हो गई प्राइमरी कंज्यूमर्स की, जिसमें आ गए आपके cow, buffalo, dogs, cats, deer, elephant, ये सब आ गए। एक और कैटेगरी होता है जिसको मैं चर्चा करूंगा यहां पे, जिसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर्स। अब सेकेंडरी कंज्यूमर्स क्या होंगे दोस्तों, सेकेंडरी कंज्यूमर्स हम लोग बोलेंगे कि ऐसे टाइप के एनिमल्स, ऐसे टाइप के एनिमल्स जो इस हर्बीवरस एनिमल को खा जाएं। अब जैसे कि हर्बीवरस एनिमल जो थे, दैट is cow थे, कैट थे, ये सब क्या कर रहे थे, डियर वगैरह, वो प्लांट्स को खा रहे थे, यानी कि कंज्यूमर्स को खा रहे थे। अब ये जो कंज्यूमर है प्राइमरी वाले, इसको भी कोई ना कोई एनिमल खाएगा, तो ऐसे एनिमल जो प्राइमरी कंज्यूमर्स को खा जाते हैं दोस्तों, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, एक तरीके से कार्निवरस एनिमल। लेकिन ये सेकेंडरी कंज्यूमर्स में आ जाते हैं, इसको एक और नाम से जाना जाता है, कार्निवरस से भी जाना जाता है, याद रखना, कार्निवरस एनिमल्स। और कार्निवरस का बेसिक डेफिनेशन यही होता है, ऐसे एनिमल जो दूसरे जानवर को खाते हैं उसको कार्निवरस एनिमल बोलते हैं। लेकिन ये जो कैटेगरी होते हैं इसको हम लोग सेकेंडरी कंज्यूमर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि बेसिकली ये किसको खा रहे हैं, हमारे प्राइमरी कंज्यूमर्स को खा रहे हैं। तो इसमें एग्जांपल्स की अगर मैं बात करूं, ऐसे कौन कौन से एनिमल है जो प्राइमरी कंज्यूमर्स को खाते हैं, जैसे कि अगर मैं छोटा छोटा एग्जाम्पल दूं, छोटे मोटे ग्रास होपर्स हो गए, ठीक है ना, ग्रास हॉपर्स हो गए, फिर आपके एक तरीके से आप बोलो आउल हो गया, फ्रॉग हो गया, ठीक है ना, ये सब जो होते हैं वो छोटे छोटे इंसेक्ट को खाते हैं, छोटे छोटे एनिमल्स को खाते हैं, ठीक है ना। तो जो घास खाले एनिमल्स थे, जैसे एक तरीके से इंसेक्ट हो गया, ये सब चीज को जो खाएगा दोस्तों वही होगा हमारा प्राइमरी सेकेंडरी कंज्यूमर, जिसको हम लोग कार्निवरस एनिमल्स का पहला कैटेगरी मानते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया सबसे पहला चीज। अब सेकंड यहाँ पे मैं कैटेगरी की बात करूं दोस्तों, सेकंड कैटेगरी होता है हमारा इसके भी आगे के कंज्यूमर्स, यानी कि सेकेंडरी कंज्यूमर्स तो है लेकिन वो आते हैं हमारे टॉप लेवल पे। तो इसके बाद का जो कैटेगरी होगा वो होगा हमारा कौन सा कैटेगरी, यहां पे मैं लिख के दिखाता हूं। उसके बाद का सेकेंडरी के बाद का जो कैटेगरी होगा उसको हम लोग बोलेंगे हमारा टॉप कंज्यूमर्स या फिर एपेक्स कंज्यूमर, टॉप या फिर बोलेंगे एपेक्स कंज्यूमर। कंज्यूम करने वाले ही एनिमल्स हैं, लेकिन इसको हम लोग टॉप और एपेक्स क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये ऐसे जानवर होते हैं इनको कोई खा नहीं सकता, ये टॉप लेवल पे आ गए, मतलब इनसे बड़ा कोई जानवर है ही नहीं या फिर इनको खाने वाला कोई जानवर पैदा नहीं हुआ। तो जैसे कि एनिमल्स की अगर मैं बात करूं, एग्जाम्पल मैं सबसे पहले लिख देता हूं, लायन हो गए, टाइगर्स हो गए, चीता वगैरह हो गए, ये सब एग्जांपल से अगर मैं बात करूं तो ये ऐसे एनिमल होते हैं जो क्या करते हैं, ये टाइप के एनिमल्स को खाते हैं, यानी कि छोटे छोटे जानवर जो होते हैं जैसे काउ, बफेलो, कैट, डॉग, जो भी उनको रास्ते में मिल गया वो वो लोग खा सकते हैं उसको। तो यानी कि ये अगेन सेकेंडरी कंज्यूमर्स में ही आ गए, ये जो है आपके सेकेंडरी कंज्यूमर में आ गए, लेकिन ये क्या होता है, टॉप और या फिर एपेक्स कंज्यूमर में गिनती करते हैं। और again these are known as carnivorous animal. तो आपको बस ये चीज याद रखना है, कार्निवरस एनिमल दो तरीके के हो सकते हैं, एक प्राइमरी कंज्यूमर, एक सेकेंडरी कंज्यूमर। प्राइमरी में ऐसे छोटे छोटे जानवर होते हैं जो हर्बीवरस एनिमल्स को खाते हैं। अब हर्बीवरस एनिमल्स को जो खाएंगे वो रहेंगे हमारे एक तरीके से टॉप या फिर एपेक्स कंज्यूमर, जो वो जानवर को भी खा जाए जो हर्बीवोरस को खाते थे, ठीक है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया होगा। और एक और लास्ट कैटेगरी है, यहां पे मैं रफ कर देता हूं सबसे पहले, फिर मैं आपको बताऊंगा कि लास्ट कैटेगरी क्या है। एक होता है लास्ट कैटेगरी जिसको हम लोग बोलते हैं ऑमनीवरस। ऑमनीवरस को क्या बोलते हैं हम लोग, एक तरीके से आप बोल सकते हो ऐसे जानवर जो दोनों खा सकते हैं, यानी कि प्लांट्स को भी खा सकते हैं, यानी कि मैं वेजिटेरियन भी हो सकता हूं, नॉन वेजिटेरियन भी हो सकता हूं। तो एक तरीके से ऐसे जानवर जो दोनों को खा सकते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑमनीवरस बोलते हैं। और ऑमनीवरस को ना मिक्स्ड कंज्यूमर्स के नाम से जाना जाता है, क्योंकि अभी हमने देखा कि एक तरीके से सेकेंडरी कंज्यूमर देखा, प्राइमरी कंज्यूमर देखा, लेकिन ये वाले टाइप को हम लोग क्या बोलते हैं, मिक्स्ड कंज्यूमर्स बोलते हैं। क्यों मिक्स कंज्यूमर बोलते हैं दोस्तों? क्योंकि ये एनिमल्स ऐसे होते हैं जो मिक्स होते हैं, यानी कि प्लांट्स को भी खा सकते हैं, एनिमल्स को भी खा सकते हैं। तो ऐसे कौन से जानवर हो सकते हैं दो, जो दोनों को खा सकते हैं? बेस्ट एग्जाम्पल आपको याद होगा, हम लोग खुद human beings, human beings are the best example of that. हम लोग जो होते हैं वो एग्रीकल्चर किया हुआ, खेती से किया हुआ जो प्लांट्स होते हैं, यानी कि आप बहुत सारे एग्जांपल ले लो, that is चावल, गेहूं, बाजरा, ये सब जो होता है वो प्लांट से ही आ रहा है। फिर इवन बात कर लो पत्ती भाजी होती है, ग्रीन वेजिटेबल्स, ये सभी चीज भाजी है, यानी कि प्लांट से आ रहा है, तो हम लोग उसको बिंदास खा सकते हैं। या फिर कोई जानवर है उसको भी हम लोग मार के पका के खा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास स्किल होता है। तो इसी के लिए हम लोग मिक्सड कंज्यूमर्स में आते हैं। एग्जाम्पल ह्यूमन बींग, गोरिल्ला, ठीक है ना, एप वगैरह जो होते हैं, ये सभी चीज इसी के अंदर आ जाती है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि सबसे पहला जो टॉपिक था कि एनर्जी फ्लो किस प्रकार हो रहा है अलग अलग कैटेगरीज में, दैट इज सबसे पहले हर्बीवोरस एनिमल, फिर primary consumer, second carnivorous animal, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, और उसके बाद मिक्स कैटेगरी जो कि है आपका ओमनीवरस एनिमल। क्लियर है दोस्तों? अब बात कर लेते हैं एक और टॉपिक की जिसका नाम है फूड चेन। तो फूड चेन क्या होता है ये सभी चीज भी हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं बोर्ड को रफ कर देता हूं, क्लीन कर देता हूं आपके लिए, फिर आपको मैं यहां पे समझाता हूं कि what do you mean by food chain. तो जैसे कि आपको पता है दोस्तों, कि फूड चेन यानी कि एक खाने का जो प्रोसेस होता है, जो क्योंकि देखो दुनिया में आए हो ना, एक ये चीज याद रख लेना, दुनिया में हम आए भले ही हम लोग बहुत सारे काम कर रहे हैं, एक तरीके से पैसे कमा रहे हैं, लेकिन ये जो चीज है ना, ये एक जीने का तरीका करने के लिए। पहले के जमाने में लोग जब आते थे या फिर कोई भी एनिमल है वो अपना सर्वाइवल क्यों करता है, क्योंकि उसको जिंदा रहना है, और जिंदा रहने के लिए क्या करना पड़ेगा, खाना खाना पड़ेगा। तो ये एक बेसिक चीज है। जंगली जानवर को देख लो, वाइल्ड एनिमल्स को, उनका कोई काम नहीं है कि उनको सोचना नहीं है जाके कि यार मेरा कैरियर कैसे बनेगा, ये कैसे बनेगा, क्योंकि they are not social animal, उनको कुछ फर्क नहीं पड़ता, उनको बस जिंदा रहना है ज्यादा से ज्यादा। तो जिंदा रहने के लिए क्या करेगा यहाँ पे, वो किसी को मारेगा, किसी को खाएगा, यानी कि फूड चाहिए उसको। तो यही हमारा जो हमारे साइंटिस्ट थे, बायोलॉजिस्ट थे, जिनका नाम था चार्ल्स डार्विन, उन्होंने स्टेटमेंट कहा था कि only the fittest can survive, मतलब आपको जिंदा रहना है तो फिट रहना पड़ेगा, फिट रहने के लिए आपको खाना खाना पड़ेगा ताकि आप जिंदा रह सको। तो सेम वही चीज है। तो फूड चेन जो हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं, ये टॉपिक है आपका फूड चेन, इसमें आपको क्या पढ़ना है। सबसे पहली बात, आपको एक चीज तो पता है, क्या पता है दोस्तों फूड चेन में, यहां पे मैं हेडिंग डाल दूं सबसे पहले फूड चेन, फूड चेन या फिर फूड वेब भी आप बोल सकते हो उसको, किस तरह से होता है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, कुछ ऐसे जानवर होते हैं वो किसी और जानवर के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं अपने खाने के लिए। तो कैसे होगा, लेट सपोज सबसे पहले जैसे मैंने बोला कि सबसे प्रोड्यूस जो कर-, करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्लांट्स बोलते हैं। तो लेट सपोज मेरा एक प्लांट्स रहेगा यहाँ पे। अब प्लांट्स कहाँ से अपना फूड लेगा, सनलाइट से लेगा, ठीक है ना। यहाँ पे सन है समझ लो, यहाँ से सनलाइट से वो क्या करेगा, अपना खाना बना लेगा। अब ये जो प्लांट्स है इसको कौन खाएगा, कुछ छोटे मोटे जानवर खाएंगे, जैसे कि प्लांट्स के ऊपर, ग्रास के ऊपर कौन बैठता है, ग्रास होपर बैठेगा, ठीक है ना। अब ग्रास होपर क्या करेगा, इसको खा लेगा। तो चलो ग्रास होपर के पास एनर्जी आ गई, एनर्जी फ्लो हो रही है, देखो कैसे हो रही है मैं बता रहा हूँ। ग्रास होपर के पास एनर्जी आ गई, अब ग्रास होपर्स के पास एनर्जी आ गई तो ग्रास होपर छोटे मोटे इंसेक्ट को कौन खाता है, फ्रॉग खाते हैं, ठीक है ना, फ्रॉग खा लेते हैं। तो ये हो गया हमारा प्राइमरी कंज्यूमर, ठीक है ना, मैंने बताया था। तो फ्रॉग खा लिया ग्रास होपर्स को। अब फ्रॉग को कौन खाएगा, स्नेक खा लेगा, ठीक है, बराबर है ना। फ्रॉग को कौन खाएगा, सांप वगैरह का क्या करते हैं वो छोटे मोटे फ्रॉग ऐसे, चूहे, फ्रॉग ऐसे एनिमल्स को खाते हैं। तो स्नेक खा लिया, अब स्नेक के पास एनर्जी आ गया। अब स्नेक को कौन खाएगा, यहाँ पे ईगल जो होती है, जो आसमान में उड़ती है, आपने देखा होगा बड़ी बड़ी चिड़िया जो होती है ईगल, ठीक है, गिद्ध बोलते हैं उसको, या फिर आप बोल सकते हैं चील बोलते हैं। तो ईगल उसको खा लेगी। एंड ईगल ऐसे, ईगल जो कैटेगरी होता है ये हमारा सबसे टॉप मोस्ट कैटेगरी होता है। जैसे लायन टाइगर की बात किया था कि इनको कोई मार के खा नहीं सकता, वैसे ईगल को भी कोई मार के खा नहीं सकता अनलेस एंड अनटिल वो खुद से मर जाए, ठीक है ना। उम्र होने के बाद, एज होने के बाद, या फिर कुछ बीमारियां लगने के बाद वो मर सकते हैं। मरने के बाद कहां गिरेंगे, जमीन पे गिरेंगे। तो जमीन पे गिरने के बाद इसका क्या बन जाएगा, फंगस बन जाएगा, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिकम्पोज कर देंगे उसकी डेड बॉडी को, फंगस बन जाएगा। एंड फंगस जहां पे होगा वहां पे नया प्लांट्स फिर से ग्रो हो सकता है। तो क्या होता है दोस्तों, एक तरीके से यहां पे पूरा का पूरा साइकिल चलता रहता है फूड का, ठीक है ना। फूड का क्या हो रहा है, साइकिल चल रहा है कि प्लांट से ग्रास होपर को एनर्जी मिलती है, ग्रास होपर को फ्रॉग खाएगा तो उसको एनर्जी मिली, फिर स्नेक को एनर्जी मिली, ईगल को एनर्जी मिली, फिर वो मर जाएगा तो फंगस को एनर्जी मिल जाएगी, फंगस ग्रो होगा, फिर वहां से प्लांट नया ग्रो होगा। एंड ये पूरा का पूरा एक चेन बन रहा है दोस्तों। और ये चेन किसका है, फूड का है। That's why it is known as the food chain या फिर फूड वेब इसको बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये फूड चेन या फिर फूड वेब क्या होता है ये आपको बहुत ही डिटेल में समझ में आ गया होगा। और इससे सिंपल तो हो ही नहीं सकता दोस्तों।
और बेसिक तौर पे आप नाइन्थ स्टैंडर्ड में तो ज्यादा भी आपको डीप में नहीं जाना है, क्योंकि देखो ये एक ऐसे टॉपिक्स है ना जिसमें आपको अगर थोड़ा भी नॉलेज है तो आप लोग लिख सकते हो आंसर, क्योंकि एग्जाम में आपको आंसर लिखने के लिए आएगा तो हम लोग को पता होना चाहिए, आप रट्टा लगा के मत जाओ, हमको कंसेप्ट पता होना चाहिए कि यार फूड चेन या फिर फूड वेब का मीनिंग क्या होता है। अगर आपको मीनिंग पता है तो आप कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो, जरूरी नहीं कि ग्रास हॉपर, फ्रॉग या फिर स्नेक का ही एग्जाम्पल देना। There are so many types of example in the world जो आप बोल सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये फूड चेन या फिर फूड वेब जो होता है किस प्रकार, अभी एक एग्जाम्पल यहां पे बताऊंगा कि लेट सपोज अगर मैंने किसी एक को भी यहां से एलिमिनेट कर दिया, लेट सपोज यहां पे अगर समझ लो पूरी दुनिया में ग्रास हॉपर खत्म हो गए या फिर ग्रास हॉपर टाइप के जो एनिमल्स होते हैं वो अगर खत्म हो गए, तो होगा क्या कि जो प्लांट्स होगा, अब प्लांट्स या फिर ग्रास जो होगा वो फ्रॉग डायरेक्टली खा नहीं सकता, क्योंकि फ्रॉग एक तरीके से प्राइमरी कंज्यूमर होता है, वो छोटे मोटे इंसेक्ट को खाता है, घास नहीं खाता है वो। तो अगर वो फ्रॉग जो है उसको घास नहीं मिलेगा खाने के लिए, प्लांट नहीं मिलेगा खाने के लिए, तो फ्रॉग भी जिंदा नहीं रहेगा, तो फ्रॉग भी मर जाएगा, ठीक है ना। अब फ्रॉग नहीं रहेगा तो स्नेक क्या खाएगा बेचारा, मतलब फ्रॉग जैसे जी, वाले जो जीव होते हैं जैसे कि रैट हो गए, फ्रॉग्स हो गए, ये सब नहीं रहेंगे तो स्नेक भी बेचारे कुछ नहीं खा पाएंगे, तो ये भी मर जाएंगे। फिर स्नेक नहीं रहेगा तो ईगल क्या खाएंगे, तो ईगल को भी एनर्जी नहीं मिलेगी तो वो भी मर जाएंगे। तो इन शॉर्ट क्या हो रहा है, जितने भी टाइप के एनिमल्स होते हैं ये हर एक एनिमल इंपॉर्टेंट है होना हमारे पृथ्वी के ऊपर, और इसमें से अगर एक भी हिस्सा, एक भी छोटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर एक भी टाइप का एनिमल्स ऑर्गेनिज्म अगर एलिमिनेट हो जाता है, हमारे पृथ्वी से चला जाता है, खत्म हो जाता है, तो बहुत नुकसान हो सकता है और पूरे के पूरे एनिमल सिस्टम यानी कि पूरा का पूरा इकोसिस्टम के ऊपर ये फर्क डाल सकता है और हम लोग जो है मर सकते हैं, चाहे हम इंसान की बात करें, चाहे प्लांट्स की बात करें, चाहे दूसरे एनिमल्स की बात करें। इसके लिए ये फूड चेन या फिर फूड वेब जो है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको बहुत अच्छे से क्लियर मैंने करा दी है। अब चलते हैं एक और टॉपिक की तरफ जिसको हम लोग बोलते हैं एनर्जी पिरामिड या फिर एनर्जी का सर्कल कैसा होता है, यहाँ पे एनर्जी ट्रायंगल भी बोलते हैं इसको कभी-कभी। तो ये कैसे होता है ये सभी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे फटाफट, तो ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। ओके, तो सबसे पहली बात यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि फूड चेन क्या होता है, ये तो आपको बहुत ही प्रॉपर वे में मैंने समझ गया। अब यहाँ पे मैं एक बताता हूं आपको जिसका नाम है एनर्जी पिरामिड। एक टॉपिक है हमारा जिसका नाम है एनर्जी पिरामिड। अब एनर्जी पिरामिड का मतलब क्या होता है, एक तरीके से रिप्रेजेंटेशन करने के लिए हम लोग एक पिरामिड बनाते हैं। वो पिरामिड कैसे बनाएंगे मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूं। Let's suppose I am drawing one pyramid here. Pyramid मतलब ट्रायंगल जैसा शेप होता है, आपको पता ही है, ठीक है। तो लेट्स सपोज मेरा एक पिरामिड का लेवल है यहाँ पे। सबसे पहले जो होते हैं आपको, आपको पता है क्या होता है, सबसे पहले जितने भी टाइप के प्रोड्यूसर्स होते हैं, ठीक है, जो अपना खाना प्रोड्यूस कर पाते हैं, यानी कि प्लांट्स जो होते हैं, जितने टाइप के प्रोड्यूसर्स हो गए। दूसरा क्या होता है कि ऐसे प्लांट्स को खाने वाले जो एनिमल्स होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हर्बीवोरस एनिमल। क्या बोलते हैं दोस्तों, हर्बीवोरस एनिमल्स बोलते हैं। अब हर्बीवोरस को जो खाएगा दोस्तों उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कार्निवोरस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कार्निवोरस बोलते हैं। लास्ट में जो मिक्स कैटेगरी में आ जाते हैं वो ओमनीवोरस होते हैं। यहां पे लिख सकता हूं मैं ओमनीवोरस, ठीक है। अब इसके कुछ एनर्जी की बात कर लें, क्योंकि एनर्जी पिरामिड में बना रहा हूं तो एनर्जी पिरामिड में एनर्जी का लेवल का होना जरूरी है। तो सबसे पहले बात बताऊं कि ये जो जितने भी टाइप के प्रोड्यूसर्स होते हैं, यानी कि जो प्लांट्स होते हैं दोस्तों, ये क्या होता है एक तरीके से प्रोड्यूसर्स के गिनती में आते हैं। तो सबसे नीचे के लेवल पे ये होते हैं, ठीक है ना। एनर्जी लेवल की बात करें, सबसे नीचे के लेवल पे ये होते हैं। हर्बीवरस जो होते हैं हमारे पहले ट्रॉपिक लेवल पे होते हैं, फर्स्ट लेवल पे होते हैं। उसके बाद कार्निवरस आ जाते हैं, वो हमारे सेकंड लेवल पे होते हैं, ठीक है। और वही हम लोग टॉप में बात करें तो ऑमनिवरस जो होते हैं, यानी कि ह्यूमन बीइंग। अब देखोगे तो हमारे पास सबसे ज्यादा एनर्जी कैसे हो सकती है, क्योंकि हम टॉप मोस्ट लेवल पे आ गए और हम जो है इन सब में से हम लोग खा सकते हैं, यानी कि किसी जानवर को मार के पका के भी खा सकते हैं जरूरत पड़ी तो, ठीक है ना। जैसे कि हम ह्यूमन बींग्स क्या है, आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे सिचुएशंस आ जाते हैं कि अगर आपके सामने कुछ नहीं है, आपके सामने एक शेर भी आपको दिख रहा है, तो शेर को भी आप टेक्निक लगा के मार सकते हो और उसका जो गोश्त होगा, यानी कि जो भी उसका फ्लैश होगा, उसको आप पका के खा सकते हो जब जरूरत पड़ेगी तो, क्योंकि हम इतने अपने आप को अडाप्ट कर चुके हैं। इसके लिए हमारे हमको हम रखा गया है थर्ड लेवल पे, यानी कि सबसे टॉप मोस्ट लेवल पे आप बोल सकते हो कि हमें रखा गया है। क्लियर है? तो यही जो चीज होता है कि जो एनर्जी लेवल होती है हर एक लेवल के हिसाब से, ठीक है ना, फूड चेन के अंदर, उसी को हम लोग ट्रॉपिक लेवल बोलते हैं। तो हमारा जो ये एनर्जी पिरामिड का जो ट्रॉपिक लेवल है, यही मैंने आपको बताने के लिए डायग्राम बनाया है कि एनर्जी का जो ट्रॉपिक लेवल जो होता है वो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि energy trophic level in the food chain. Food chain में जितने भी फूड चेन में है हर एक का एक एनर्जी का लेवल है कि ये इसको खाएगा तो इसको एनर्जी मिलेगी, ये वाला इसको खाएगा तो एनर्जी मिलेगी। तो ये पूरा का पूरा चेन में एनर्जी फ्लो हो रहा है, तो वो पूरा जो फ्लो हो रहा है एक एक लेवल के हिसाब से, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एनर्जी का ट्रॉपिक लेवल बोलते हैं, ठीक है। और हर टाइप का ट्रॉपिक लेवल अगर बात करें, इसमें क्या होता है, जो भी ऑर्गेनिज्म होता है वो अपना अपना खाना लेता है और एनर्जी एब्जॉर्ब करता है और एनर्जी से अपना काम जो भी है वो फिजिकल एक्टिविटीज जो है वो करता है, ठीक है। और जितने भी टाइप के, जैसे मैंने बोला कि प्रोड्यूसर्स जो होते हैं वो सबसे लो लेवल पे होते हैं और जो टॉप लेवल पे होते हैं हमारे ऑमनिवरस होते हैं या फिर टॉप प्रीडेटर्स जिसको बोलते हैं वो इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। अब एक और चीज है इसमें, that is pyramid of energy की अगर मैं बात करूं तो पिरामिड ऑफ एनर्जी में एक चीज आपको यह करना है कि अपना जो ट्रायंगल का डायग्राम है, यानी कि जो पिरामिड का डायग्राम है वो लगभग ऐसे ही है, लेकिन आपको थोड़ा सा इसमें चेंज क्या करना है मैं आपको वो बताता हूं, ठीक है। पहले रफी कर लेता हूं, फिर आपको मैं प्रॉपरली ड्रॉ करके बताता हूं, ठीक है, ओके, ठीक है। तो यहां पे मैं बात कर रहा था दोस्तों पिरामिड की, पिरामिड जो एनर्जी लेवल है, पिरामिड ऑफ एनर्जी भी जिसको बोलते हैं, तो वो किस प्रकार होगा ये मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो again let suppose I am drawing one example here, ठीक है। यहां पे मैं क्या करता हूं, एक तरीके से डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूं आप लोग के लिए। तो ये हमारा पिरामिड का डायग्राम इस प्रकार, ठीक है। अब यहां पे जो पिरामिड का डायग्राम है, ठीक है ना, अगर मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं तो सबसे नीचे आ जाते हैं आपके फाइटोप्लैंक्टन्स। अब फाइटोप्लैंक्टन्स का मतलब क्या होता है दोस्तों, ऐसे टाइप के प्लांट्स जो पानी के अंदर रहते हैं, ठीक है ना, प्लैंक्टन्स, T O N S, जो पानी के अंदर यानी कि समुद्र के अंदर, जो पानी के अंदर रहने वाले जो प्लांट्स होते हैं ना, इसको हम लोग बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। अब फाइटोप्लैंक्टन्स हो गए, उसके ऊपर आ जाते हैं आपके सेकंड लेवल पे जो कि है जू प्लैंक्टन्स, यानी कि पानी के अंदर रहने वाले जो एनिमल्स होते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स की बात करें, उसको हम लोग जू प्लैंक्टन्स बोलेंगे। थर्ड पे बात करें फिशेस हो गए, ठीक है ना, फिशेस फिश जितने भी टाइप की होती है पानी के अंदर वो फिशेस हो गए, last but not the least human हो गए। अब इसका एनर्जी लेवल की अगर हम लोग बात करें, ये सभी की जो एनर्जी लेवल होती है हम बात करें, जो ह्यूमंस होते हैं इसकी 10 किलो कैलोरी होती है, ठीक है। वही हम लोग बात करें इसकी होती है 100 किलो कैलोरी होती है। फाइट जू प्लैंक्टन्स की बात करें इसका होता है 1000 kilo calorie and last but not the least जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं इसका 10,000 किलो कैलोरी होता है, ठीक है ना। अब यहां पे इसका मतलब क्या हुआ, और ये जो टॉपिक है दोस्तों, ये हमारा टॉपिक जो है वो है हमारा एनर्जी पिरामिड। क्या है दोस्तों, ये एक एनर्जी लेवल का पिरामिड है, एनर्जी पिरामिड या फिर पिरामिड ऑफ एनर्जी आप बोल सकते हो इसको। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो टॉपिक मैंने आपको पढ़ा इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये है दोस्तों कि आप अगर पिरामिड को कंसिडर करोगे एक तरीके से, हमें चार्ट रिप्रेजेंटेशन के लिए कंसिडर करोगे तो जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं यानी कि जो प्लांट्स होते हैं दे आर प्रोड्यूसर्स, तो प्रोड्यूसर्स होने के नाते उनके पास सबसे ज्यादा एनर्जी होती है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके लिए यहां पे आप देखोगे तो 10,000 किलो कैलोरी है फाइटोप्लैंक्टन्स के साथ, एंड उसके ऊपर आप जाओगे तो, तो एनिमल्स जो आ गए जू प्लैंक्टन्स में उसके पास 1000 किलो कैलोरी है, फिश फिशेस के पास थोड़े और कम है, और ह्यूमन बींग के पास आप जाओगे तो 10 किलो कैलोरी यानी कि कम है। तो जितना जितना आप आगे बढ़ते जाओगे यानी कि प्रोड्यूसर से आप प्राइमरी कंज्यूमर्स पे गए, ठीक है ना, प्रोड्यूसर्स थे पहले, फिर प्राइमरी कंज्यूमर्स पे गए, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर्स पे गए, फिर टॉप कंज्यूमर्स पे गए, फिर ओमनिवरस पे गए, ठीक है। तो यहां से जो एनर्जी फ्लो हो रही है, जो एनर्जी की ट्रांसफर हो रही है, फ्लो हो रही है, पिरामिड जो बन रहा है, इसके पास सबसे ज्यादा एनर्जी है, इसके लिए यहां पे सबसे ज्यादा एनर्जी है। फिर धीरे धीरे यहां से यहां जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे हमारा जो एनर्जी है वो रिड्यूस होता रहेगा, और इस प्रकार आपको दिखेगा एक एनर्जी पिरामिड। तो यहां पे एक चीज पता चल गया हमें कि सबसे टॉप मोस्ट एनर्जी लेवल किसके पास होती है, फाइटोप्लैंक्टन्स के पास होती है। और वही चीज हम बात करें, जैसे कि हमें एक चीज पता है कि जो भी Uh, सबसे मेन सोर्स ऑफ एनर्जी जो फाइटोप्लैंक्टन्स के पास आता है वो कहां से आता है, directly from the sun. Sun से वो एब्जॉर्ब करता है, इसके पास उस, इसके लिए उसके पास सबसे ज्यादा एनर्जी होती है, बिकॉज वी नो दैट कि sun is the major source of energy. पूरे ब्रह्मांड के अंदर एनर्जी सप्लाई करने वाला कौन है, अकेला सन है, और सन से ही सब एनर्जी लेते हैं, और वो एनर्जी जब आ जाती है एक के पास तो वो उसको कोई अगर खाएगा या फिर कंज्यूम करेगा तो दूसरे के अंदर एनर्जी ट्रांसफर होती है, बिकॉज वी नो दैट कि energy can neither be created nor be destroyed but it can be converted from one form to another form. ये हमें पता है, एनर्जी कभी शुरू नहीं हो सकती, खत्म नहीं हो सकती, क्योंकि एनर्जी सन के पास थी तो हमने क्या किया, प्लांट्स ने क्या किया, उसको लिया, यानी कि एनर्जी ट्रांसफर किया। अब उसको प्लांट्स को कोई खाएगा एनिमल्स तो उसके पास एनर्जी ट्रांसफर हुआ ना, एनर्जी कभी क्रिएट नहीं हुई, एनर्जी कभी खत्म नहीं हो रही, ये घूम फिर के साइकिल जैसे चेन जैसे चलती रहती है। And this is all about the food chain, energy pyramid and pyramid of energy. कुछ डेफिनेशन भी है यहाँ पे, अगर हम बात कर ले दोस्तों तो डेफिनेशन के हिसाब से बात कर ले कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं, ठीक है ना, ये क्या होते हैं, अपने इंडिविजुअल लेवल के हिसाब से बढ़ते रहते हैं, इंक्रीज होते रहते हैं, डिक्रीज होते रहते हैं इसके हिसाब से। और ये जो पैटर्न होती है ना एनर्जी के एक्सचेंज करने की, एनर्जी जो मैंने आपको बताया एक के बाद एक चेंज होती रहती है, एक के बाद एक ऑर्गेनिज्म में आती रहती है, तो ये जो पैटर्न है ना इसी को हम लोग पिरामिड ऑफ एनर्जी बोलते हैं। एंड यही चीज हमें पढ़ना था। और जो एपेक्स कंज्यूमर होते हैं, जो टॉप मोस्ट पे होते हैं, उनकी डेथ होने के बाद जैसे मैंने बताया कि क्या होता है, एक तरीके से सॉइल में मिक्स हो जाते हैं जाके, वहां पे न्यू प्लांट्स ग्रो होता है और ये साइकिल फिर से कंटिन्यूसली होता रहता है। तो यही था हमारा ऑल अबाउट टुडेज टॉपिक जो कि हमने पढ़ लिया। तो ठीक है दोस्तों, तो फिर आज का लेक्चर यहीं पे मैं स्टॉप करता हूं। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आज हमने पढ़ा है, बहुत ही अच्छा लगा आप लोग को आज का लेक्चर देके। एंड जैसे कि मैंने आपको बोला दोस्तों कि ये जो टॉपिक है, जो चैप्टर हमारा चल रहा है जिसका नाम है Energy Flow in Ecosystem, इसको हम लोग तीन लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। कोशिश करेंगे कि आपको तीन लेक्चर में पूरा का पूरा चैप्टर दे दूं यहाँ पे। तो आज हमारा यहाँ पे पहला लेक्चर कंप्लीट होता है जिसमें हमने क्या क्या पढ़ लिया आपको मैं क्विक रिविजन करा दूं। सबसे पहले हमने देखा कि क्या होता है एनर्जी फ्लो इकोसिस्टम में, जिसमें हमने primary consumer, herbivorous, primary consumer, secondary consumer, top consumer and आपके ऑमनीवरस, ये सभी का मैंने बताया क्लासिफिकेशन, कुछ एग्जांपल से एक्सप्लेन किया। फिर क्या होता है फूड चेन ये आपको बताया, फूड वेब क्या होता है ये बताया, कैसे एनर्जी फ्लो होती है, फिर एनर्जी पिरामिड और ट्रॉपिक लेवल, ये सभी चीज क्या होते हैं और कैसे हम लोग वर्क करते हैं इसके अंदर, ये सभी चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो उम्मीद करता हूं कि हमारा आज का लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा। तो कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा। अगर आपको पसंद आए दोस्तों वीडियो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो एंड बता दो कि यहाँ पे साइंस का लेक्चर आ चुका है। सेवन स्टैंड नाइन स्टैंडर्ड के लिए सेवन चैप्टर अपलोड कर दिया, सिक्स सिक्स चैप्टर भी आपको मिल गया होगा दोस्तों, उम्मीद करता हूं। तो फटाफट से आपको हर एक वीडियो जो है मिल जाएंगे, डोंट वरी, पैनिक करने की कोई जरूरत नहीं है, हर एक वीडियो आपको मिल जाएंगे। बस आपको प्यार देना है, जिस प्रकार आपने पहले प्यार दिया था उसी प्रकार हमें प्यार देना है एंड वीडियो को पसंद करना है, लाइक करना है, पूरा देखना है एंड ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है सो दैट मैक्सिमम पीपल तक रीच हो सके फिर से एंड लोग अच्छे से इसमें कंसेप्चुअल नॉलेज गेन कर सके। ठीक है, तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.